जनरल नॉलेज, रीजनिंग और जनरल इंग्लिश, ये तीन ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनसे क्वेश्चंस का बनना लगभग हर एक competitive exam में तय है। चाहे आप किसी जॉब ओरिएंटेड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, इंटरमीडिएट लेवल के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो, या फिर ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन पे होने वाले किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, तो इन तीनों सब्जेक्ट से क्वेश्चंस का बनना तय है, निश्चित है। तो आपको इन तीनों सब्जेक्ट्स को काफ़ी अच्छे से कवर अप करके रखना है। बहुत से student right after 12th SSC chsl की तैयारी शुरू कर देते हैं। तो 12th में आते ही उनको कौन सा ऐसा कॉम्बिनेशन है इन तीनों books का जो पढ़ना चाहिए, कौन सी ऐसी वो तीन कॉमन books हैं जो लगभग हर एक एस्पिरेंट के पास होनी चाहिए जो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी आने वाले समय में करने वाला है। तो दोस्तों, आज की इस Video में मैं आपको उन तीनों books के बारे में बताऊंगा जो लगभग हर एक स्टूडेंट के पास होनी ही चाहिए और जो काफ़ी ज़्यादा बेसिक है, जिनको अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया, कवर कर लिया, तो एटलीस्ट आप किसी भी एग्ज़ाम में कॉन्फिडेंस के साथ बैठ सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा कि इन तीनों books को पढ़ने के बाद आप एग्ज़ाम को क्रैक कर लोगे, क्लियर कर लोगे, क्वालिफाई कर लोगे, ये कह पाना मुश्किल है। इसीलिए इस Video में केवल मैं आपको ये बताने के लिए आया हूँ कि ये तीनों जो books हैं, लूसेंट की जनरल नॉलेज, अरेन पब्लिकेशन की how to crack test of reasoning, Wren and Martin की English grammar and composition high school level की, ये तीनों books काफ़ी ज़्यादा बेसिक हैं और कॉमन हैं जो हर एक एस्पिरेंट के पास होनी चाहिए। अगर कोई भी स्टूडेंट इन तीनों books को सही से कवर कर लेता है तो उसके फंडामेंटल्स, उसके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे या फिर बिल्डअप हो जाएंगे। तो आइए Video को शुरू करते हैं और देखते हैं इन तीनों books को काफ़ी डिटेल में, एनालिसिस करते हैं इन तीनों books के कंटेंट का और जानते हैं कि आखिर ये books इतनी क्यों प्रेफर की जाती हैं। दोस्तों, सबसे पहली बुक रहती है जनरल नॉलेज के लिए लूसेंट। इस बुक को मैं काफ़ी ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ लगभग हर एक competitive exam की तैयारी करने वाले एस्पिरेंट को। वजह यह है कि मार्केट में जितनी भी जीके की books अवेलेबल हैं उनमें ना तो कंटेंट अप्रोप्रिएट होता, ना ही ऑर्गेनाइजेशन इतना अच्छा होता जितना कि लूसेंट में है। तो आप इस बुक को बाय कर सकते हैं। 198 इस बुक की एमआरपी रहती है। ये आपके सामने जो बुक है ये 2020 का ही एडिशन है। तो सबसे पहले हम इसके कंटेंट को देखते हैं। तो ये आ जाता है कंटेंट्स। इसमें आपको इंडियन हिस्ट्री मिलती है, ancient India, medieval India, modern India और कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स आपको कवर किए मिल जाते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों आपको मिलती है world history, geography, Indian polity and constitution. लगभग सभी important topics Indian polity and constitution से इस बुक में कवर अप किए गए हैं। फिर फिफ्थ टॉपिक जो आपको इस बुक में देखने को मिलता है वो है इंडियन इकोनॉमी, सिक्स्थ है फिजिक्स, सेवन्थ है केमिस्ट्री, एट्थ है बायोलॉजी और नाइन्थ है मिसलेनी, जैसे first in India, countries with largest aquatic area, defence in India, internal security of India जैसे काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट और क्रूशियल टॉपिक्स आपको मिलेंगे। फिर 10th unit जो है इस बुक की वो है computer, introduction, some important facts related to computers, units of data measurement, keyboard shortcuts, some memorable facts, some important initiatives of the government जैसे काफ़ी सारे टॉपिक्स भी आपको इस यूनिट में देखने को मिल जाएंगे। तो ये सबसे पहली यूनिट है इस बुक की, इंडियन हिस्ट्री। हिस्ट्री क्या है, आपको एक जनरल इंट्रोडक्शन मिलेगा, फिर सिस्टम ऑफ डेटिंग एंड जो हिस्टोरिकल सोर्सेज रही हैं एंशिएंट इंडिया की उनके बारे में आपको बताया जाएगा। बीच बीच में आपको ये टेबुलर इन्फॉर्मेशन मिल जाती है जिससे आपकी काफ़ी मदद होती है फैक्ट्स को मेमोराइज करने में, फैक्ट्स को ग्रेस्प करने में। तो काफ़ी कुछ आप लर्न कर सकते हो, काफ़ी कुछ जान सकते हो एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री के बारे में और मैं कहूँगा इंडियन हिस्ट्री के बारे में। इस बुक का कंटेंट इतना तो है कि आप किसी भी कॉम्पिटिशन की तैयारी कर सकते हो और एटलीस्ट आप इतनी इन्फॉर्मेशन एक्वायर कर लोगे कि आप कॉन्फिडेंस के साथ उस एग्जाम में बैठोगे और चांसेस हैं आपके काफ़ी ज़्यादा कि आप उस एग्जाम को क्वालिफाई भी कर लो। अब आप सोचो कि UPSC के लिए बुक काफ़ी रहेगी, तो दोस्तों ये आपकी गलतफहमी है। UPSC का तो सिलेबस काफ़ी वाइड है, लेकिन अगर मैं जनरल कॉम्पिटिशन की बात करूँ, लाइक जो Banking exams होते हैं, रेलवे के एग्जाम्स होते हैं, SSC के एग्जाम्स होते हैं लाइक CGL, CHSL, जितने भी जनरल लेवल एग्जाम्स होते हैं जिनमें जनरल नॉलेज से क्वेश्चंस बनते हैं, तो उन सभी एग्जाम्स के हिसाब से वो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। और अगर आप अपनी जीके को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो तब भी आप इस बुक के साथ जा सकते हो और काफ़ी इंटरेस्ट आएगा आपको इस बुक को पढ़ने में। ये जो बुक है वो और जीके की books की तरह नहीं है कि उन्होंने प्रेजेंटेशन ऑर्गेनाइजेशन इतना अच्छा कर दिया लेकिन कंटेंट में दम नहीं है। इस बुक के कंटेंट में भी दम है और ऑर्गेनाइजेशन भी काफ़ी ठीक ठाक है, इतना है कि आप इजीली समझ सकते हो। ये फोर्थ यूनिट है इस बुक की, इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन। काफ़ी अच्छे से ये टॉपिक कवर किया गया है। जितने भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स रहते हैं इस टॉपिक के वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, चाहे वो फंडामेंटल राइट्स हो या फिर आपका different sources of Indian constitution और preamble, federal and unitary features of the Indian union. तो काफ़ी शॉर्ट फॉर्म में आपको सभी टॉपिक्स कवर किए मिल जाते हैं और इतने भी शॉर्ट नहीं है कि आपका कोई भला ना हो, आप इनको पढ़ के एक बेसिक ओवरव्यू ले सकते हो हर एक टॉपिक का। तो इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन के लिए भी ये बुक काफ़ी ज़्यादा सही रहती है। फिर इसके बाद दोस्तों आपको मिलता है इंडियन इकोनॉमी का सेक्शन, जो पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आया। आप और books में देखोगे तो उनमें केवल की फैक्ट्स और फिगर्स दे दिए होते हैं, लेकिन इस बुक में आपको एक्सप्लेनेशन भी मिलती है कुछ क्रूशियल टॉपिक्स की, जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग में थोड़ा इजाफा हो। तो इंडियन इकोनॉमी के लहजे से ये बुक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी यूजफुल है। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा आपसे कि जीके की ये एकमात्र ऐसी बुक है जो सबसे बेस्ट है, लेकिन हाँ ये मैं ज़रूर कहूँगा कि आप किसी भी जनरल लेवल कॉम्पिटिशन की तैयारी इस बुक के साथ कर सकते हो, आपको काफ़ी मदद मिलेगी। टॉपिक्स कवरेज इस बुक की काफ़ी ज़्यादा शानदार रहती है। ये फिजिक्स का पोर्शन है इस बुक का, फिर ये केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जनरल साइंस को भी काफ़ी अच्छे से कवर अप किया गया है इस बुक में। लास्ट में दोस्तों आपको ये मिसक्लेनी मिलेगी, मतलब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स, जैसे ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ये national emblems of some countries, फिर ये आपको टेबुलर इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो ये तो रही दोस्तों लूसेंट की जनरल नॉलेज। अब हम बात करते हैं दूसरी बुक के बारे में जो कि है Wren & Martin की high school English grammar and composition. दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, यहाँ पे high school grammar and composition को पढ़ने का क्या बेनिफिट।
बिल्कुल क्वेश्चन आपका जायज़ है पूछना कि हाई स्कूल लेवल की इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन हम क्यों पढ़ें जब हम किसी competitive exam की तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पे मेरा ओपिनियन ये है कि ज़्यादातर स्टूडेंट्स, ऑलमोस्ट 90% स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी तो कर रहे होते हैं लेकिन उनकी बेसिक इंग्लिश ही स्ट्रॉन्ग नहीं होती। तो जब तक आपकी बेसिक इंग्लिश स्ट्रॉन्ग नहीं होगी तो आप किसी हाई लेवल वाली बुक को बाय करके या फिर किसी ऑब्जेक्टिव बुक को बाय करके क्या उखाड़ लोगे, कुछ भी नहीं। तो क्यों ना आप अपने बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करो। इंग्लिश से काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं, काफ़ी, एक दो नहीं बनते, 10-20 नहीं बनते, किसी किसी competitive exam में तो 30-40 भी बनते हैं। तो ऐसे में इंग्लिश पे आप बिल्कुल सही से फोकस कीजिए और मैं समझता हूँ कि ये वही बुक है जिससे आप सही से फोकस कर सकते हो और अच्छा परफॉर्म कर सकते हो किसी भी कॉम्पिटिशन में। दोस्तों, इस बुक को आप बाय कर सकते हैं। ये 2020 का ही रिप्रिंट है, एस चांद पब्लिकेशन की ये बुक रहती है। 420 इस बुक की एमआरपी है, लेकिन डिस्काउंटेड रेट्स पे आपको मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में Buy Links मौजूद हैं, आप वहां से जाके इन सभी books को चेकआउट कर सकते हो जो इस Video में मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले चलते हैं इस बुक के कंटेंट की ओर, जानते हैं कि क्या क्या हमें इसमें मिलता है। तो ये जो बुक है वो 2 पार्ट्स में डिवाइड की गई है, book 1 grammar, book 2 composition. Book 1 में दोस्तों आपको 43 चैप्टर्स मिलते हैं, जैसे पहला है the sentence, second है सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट, थर्ड है the phrase and the clause, fourth है पार्ट्स ऑफ स्पीच। फिर बुक 2 स्टार्ट हो जाती है आपकी कंपोजिशन। ये जो बुक है वो 4 पार्ट्स में डिवाइडेड है। पार्ट 1 है एनालिसिस, ट्रांसफॉर्मेशन एंड सिंथेसिस। इसमें सिंपल सेंटेंसेस का आपको एनालिसिस मिलेगा, फ्रेसेस के बारे में आपको बताया जाएगा, क्लॉसेस, सेंटेंसेस जो सिंपल, कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स टाइप के होते हैं उनके बारे में आपको एक ओवरव्यू मिलेगा, मोर अबाउट नाउन क्लॉसेस। फिर सेकंड पार्ट है correct uses, agreement of the verb with the subject and ये nouns and pronouns, adverbs, conjunctions, order of words. फिर पार्ट थर्ड है structures, verb patterns, question, text, short answers etcetera. फिर पार्ट फोर्थ है रिटन कंपोजिशन, जिसमें आपको paragraph writing, story writing, reproduction of a story poem, letter writing, comprehension, precise writing जैसे टॉपिक्स कवर किए हुए मिलेंगे। तो ये बुक 1 है ग्रामर। इसमें आपको पहला चैप्टर मिलता है सेंटेंस। सेंटेंस के बारे में बताया जाएगा कि सेंटेंस होते क्या है। Group of words which makes complete sense is called the sentence. Sentence कितने प्रकार के होते हैं, काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस। ये चैप्टर 2 है सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। बीच बीच में दोस्तों आपको एक्सरसाइज मिल जाती है, जैसा कि देख सकते हो कि पहले और दूसरे चैप्टर के बारे में आपको एक्सरसाइज मिल रही है। टोटल 27 क्वेश्चंस हैं। फिर चैप्टर थर्ड है इसमें the phrase and the clause, chapter 4 parts of speech. तो काफ़ी अच्छे से प्रेजेंटेशन रहती है इस बुक की, सभी टॉपिक्स को शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पे पेश किया गया है और बीच बीच में आपको एग्जांपल्स मिलते हैं, एक्सरसाइज मिलती है, जैसे कि आप प्रैक्टिस करते हुए चलो, ना कि केवल आपने इन कॉन्सेप्ट्स को समझ लिया और प्रैक्टिस की नहीं। तो ये जो आपको एक्सरसाइज मिलती है इससे आपकी काफ़ी मदद हो सकती है, आप प्रैक्टिस कर सकते हो काफ़ी बार, क्योंकि क्वेश्चंस की क्वांटिटी आपको अच्छी मिल रही है। ये फिफ्थ चैप्टर है the noun, kinds of nouns. तो मेरे अकॉर्डिंग रेन एंड मार्टिन की बुक काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। अगर आप इस बुक को सही से यूज़ कर लोगे, सही से पढ़ लोगे, तो यकीन मानिए कि आप किसी भी कंपटीशन के लिए जनरल इंग्लिश को बहुत अच्छे से कवर कर सकते हो। दोस्तों मैं ये नहीं कह सकता कि ये अल्टीमेट बुक है इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन की। इसके बाद हो सकता है कि आपको किसी और बुक की ज़रूरत पड़े, जैसे आप ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश बाय कर सकते हो। लेकिन ये बात बिल्कुल निश्चित है कि अगर आपके बेसिक्स इंग्लिश के क्लियर नहीं हैं तो ये बुक आपको बाय करनी ही है, जिससे कि आप अपने बेसिक्स फंडामेंटल्स क्रिएट कर लो। जब आप ऐसा कर लोगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी जनरल इंग्लिश को और अच्छे से प्रिपेयर करने में। ये 17 चैप्टर है demonstrative, indefinite and distributive pronouns. तो इस बुक की खास बात यह है कि इसमें आपको कंसेप्चुअल नॉलेज मिलती है, उसके साथ आपको एग्जाम्पल्स मिल जाते हैं और एक्सरसाइज मिल जाती है प्रैक्टिस के लिए। काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस आप इस बुक से कर सकते हो। अगर आप अपने बेसिक्स बिल्ड करने की कोशिश में हो इंग्लिश के, अगर आपका बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं रहा है, आपने अपने स्कूल लेवल पे इतनी मेहनत नहीं की है ग्रामर पे, तो अब आप कर सकते हो, आपके पास टाइम है। काफ़ी कम समय में आप इस बुक को फिनिश कर सकते हो। इस बुक का जो पैटर्न है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। तो Wren and Martin की बुक काफ़ी शानदार है, आप इस बुक के साथ ज़रूर से जाएँ। तीसरी बुक और आखिरी बुक जो मैं हर एक competitive exam की तैयारी करने वाले एस्पिरेंट को रिकमेंड करता हूँ वो है how to crack test of reasoning. दोस्तों ये पुराना एडिशन है, जय किशन और प्रेम किशन की बुक है। इसका नया एडिशन अवेलेबल है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन मेरा काम है यहाँ पे आपको बुक के बारे में बताना, तो पुराना एडिशन ही काफ़ी है एक हल्के फुल्के आइडिया के लिए। अरिहंत पब्लिकेशन की ये बुक रहती है। अगर आप इस बुक को बाय करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपको Buy Link मिल जाएगी। तो ये इस बुक का कंटेंट्स है। ये जो बुक है वो 3 पार्ट्स में डिवाइड की गई है, वर्बल रीजनिंग, एनालिटिकल रीजनिंग और non verbal reasoning. Verbal reasoning में आपको 19 चैप्टर्स मिलते हैं, एनालिटिकल रीजनिंग में 28 चैप्टर्स मिलते हैं और नॉन वर्बल रीजनिंग में 13 चैप्टर मिलते हैं। और दोस्तों ऐसा हो सकता है कि जो नया एडिशन आया है उसमें कुछ चेंजेस हों, वो मैंने देखा नहीं है, लेकिन पुराने एडिशन से आपको आइडिया लग जाएगा कि इस बुक का कंटेंट काफ़ी सही रहता है। ये सबसे पहला चैप्टर है एनालॉगी। एनालॉगी कितने तरह की होती है, वर्ड एनालॉगी, आपको इलस्ट्रेशन मिलती है। इलस्ट्रेशन के आगे ये भी मेंशन किया हुआ मिलता है कि कौन सा क्वेश्चन किस एग्जाम में बना है और वो किस ईयर में आया है। तो ये जो इलस्ट्रेशन है इनसे आपकी काफ़ी मदद होती है, इनसे आप आइडिया लगा सकते हो कि क्वेश्चंस को कैसे लगाया जाता है रीजनिंग के। फिर latest practice base level exercise आपको मिलेगी। जैसे पहला क्वेश्चन है a cow is to calf as goat is to, ये UPPSC RO 2014 में आया था। तो इस बुक की सबसे ज़्यादा खास बात यह है कि क्वेश्चंस के आगे ये मेंशन किया हुआ है कि ये जो क्वेश्चन बना है वो किस एग्जाम में बना है और किस ईयर में बना है। इससे आपको बहुत हद तक आइडिया लग जाता है उस कंपटीशन के बारे में जिसकी आप तैयारी कर रहे हो कि इस कंपटीशन में कैसे क्वेश्चंस बनेंगे। अगर आप स्टार्ट करना चाहते हो तो इस बुक के साथ आप स्टार्ट कर सकते हो, how to crack test of reasoning. काफ़ी ज़्यादा शानदार ये बुक है, कोई भी बंदा इस बुक को पढ़ सकता है। इवन अगर आप 10th या 11th में हो तब भी इस बुक को आप ईजिली सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि इस बुक का लेवल इतना हाई नहीं है और इतना भी बेसिक नहीं है कि किसी के लिए यूज़फुल ना हो। लगभग सभी competitive exams के लिए बुक यूज़फुल हो सकती है। अगर आप क्लास 10th में हो, NTSC की प्रिपरेशन कर रहे हो, तब भी ये बुक आपके लिए कारगर है। और बात रही 11th 12th level के competitive exams की, जो स्कूल लेवल के एग्जाम्स होते हैं उनके लिए भी यूज़फुल है। अगर आप एंट्रेंसेस की प्रिपरेशन कर रहे हो जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी कंडक्ट कराती हैं, लाइक AMU, JNU, BHU, उन सभी में रीजनिंग के क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे किसी में 10 बने, किसी में 20 बने, किसी में 40 बने, क्वेश्चंस बनते ही हैं। तो रीजनिंग का भी एक इंपॉर्टेंट रोल हो गया है आज लगभग हर एक competitive exam में, तो रीजनिंग को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते।
तो जय किशन और प्रेम किशन की बुक काफ़ी बेहतरीन रहती है, आप इस बुक के साथ ज़रूर से जाएं अगर आप रीजनिंग की किसी एक ऐसी बुक को ढूंढ रहे हैं जिसमें बिल्कुल बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको गिवन हो और काफ़ी ईजिली आप उसको सॉल्व कर सकते हो। तो इस बुक में आपको काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कवर किए मिल जाते हैं और लगभग हर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, चाहे वो वर्बल रीजनिंग का हो, नॉन वर्बल रीजनिंग का हो या एनालिटिकल रीजनिंग का हो, वो इसमें कवर किया गया है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको इन तीनों books के कंटेंट के बारे में आइडिया लग गया होगा। लूसेंट की general knowledge, Wren and Martin की इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन और जय किशन प्रेम किशन की how to crack test of reasoning. आपको पता चल गया होगा कि आखिर मैं इन तीनों books को क्यों रिकमेंड करता हूँ आपको कि ये तीनों books आपके पास होनी ही चाहिए। आपने खुद ही देख लिया होगा कि कंटेंट तीनों books का कितना शानदार है। तो आप इन books को बाय कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको तीनों books की बाय लिंक मिल जाएगी। तो दोस्तों, फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर आपको किसी भी तरह से इन्फॉर्मेशन मिली हो, मदद मिली हो ये वीडियो देखने के बाद, तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहें। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching this video.